Hi everyone, welcome to new mommy on the block. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रेग्नेंट महिलाओं को बारिश के दौरान किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। गर्मी के बाद आने वाला मानसून अपने साथ ढेर सारी राहत और खुशियाँ लेकर तो आता ही है, पर साथ ही लेकर आता है कुछ बीमारियाँ भी। तो बारिश के मौसम को अच्छे से एंजॉय करने के लिए ज़रूरी है कि आप कुछ बातों का ख्याल रखें। स्पेशली अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो मानसून में होने वाले इन्फेक्शंस आपके और बेबी के लिए बहुत हार्मफुल हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं कुछ आसान से टिप्स जिन्हें फॉलो करके आप बारिश के मौसम का भरपूर आनंद उठा सकती हैं। बाहर का खाना खाने से बचें। स्ट्रीट फूड या सड़क के किनारे मिलने वाली चीज़ें तो बिल्कुल भी न खाएं। चाहे आपका मन कितना भी ललचा रहा हो, लेकिन बारिश के दौरान खुले में रखा हुआ पानी या खाना बीमारियों का मेन सोर्स होता है। पत्ते वाली सब्जियां ना खाएं। हरी पत्तेदार सब्जियां कितनी सेहतमंद होती हैं ये तो हम सभी जानते हैं, पर बारिश के दौरान इन सब्जियों में ऐसे कई कीटाणु पाए जाते हैं जो आपकी सेहत को बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं और इनमें कई माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो दिखाई भी नहीं देते। तो मानसून के सीज़न में हरी पत्तेदार सब्जियों से थोड़ी सी दूरी बना लें। अगर आप बाहर जा रही हैं तो ढीले कपड़े पहनें। इसका कारण ये है कि अगर आप बाई चांस बारिश में भीग जाती हैं तो आपके कपड़े आपके शरीर से पूरी तरह से चिपकने नहीं चाहिए, ताकि बॉडी के टेम्परेचर में एकदम से मेजर डिफरेंस ना आए, क्योंकि ये आपके बच्चे के लिए हानिकारक हो सकता है। उबला हुआ पानी पिएं। बारिश के दौरान नलों में आने वाला पानी ज़्यादातर संक्रमित होता है, इसीलिए आपके और बच्चे की सेहत के लिए ज़रूरी है कि आप साफ़ और उबला हुआ पानी ही पिएं। अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन सी या खट्टे फलों को शामिल करें। इसका कारण ये है कि विटामिन सी आपकी इम्यूनिटी या रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी होगी तो आप आम तौर पर हो जाने वाले इन्फेक्शन से बची रहेंगी। अगला और आखिरी टिप है कि खुद को मच्छरों और कीट पतंगों से बचाएं। बारिश के दौरान मच्छर अलग-अलग चीज़ों पर बैठकर कई तरह की बीमारियों वाले कीटाणु इकट्ठे कर लेते हैं और फिर यही मच्छर जब आपकी बॉडी पर बैठते हैं या आपको काटते हैं तो आपको उन्हीं कीटाणुओं से खतरा हो जाता है। इसीलिए बारिश के दौरान मच्छर, मक्खी और अन्य कीट पतंगों से खुद को बचाएं। ये थे कुछ टिप्स जिन्हें फॉलो करके आप बारिश के मौसम में भी हेल्दी और सेफ रह सकती हैं। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। This was brought you by new mommy on the block. Thank you.